uster हेलो श्ट्रेंट्स तो देखिए हमारा जो टौपिक चलना था वो हमारा प्रतिसक चलौना था इससे पहले टौपिक में बैने कुछ इसके एप्लिकेशन दे सवाल कर रहे थे और उससे पहले में मैंने आपको इसका बेसिक बताया था कि परसंटेज हमारा होता क्या है और परसंटेज को कैसे उसके सिंपल सवाल हम लोग कर लेते हैं लेकिन आज हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और इसके कुछ और सवाल करते हैं देखिए कोस्चन एक वाई नंबर वाईस करेंगे ओके तो देखिए हमारे पास कोस्चन है आज का पहला हमसे कह रहा है कि एक सहर की जनसंख्या हर साल आट परसंट बढ़ जाती है यदि वर्तमान में एक लाग वैली से जार पांसो साथ वहाँ की जनसंख्या है तो बताईए इससे पहले साल में जो एक साल पहले वहाँ की कितनी जनसंख्या थी तो देखिए इस कोस्चन बढ़ा सिंपल है बस थोड़ा सा हमें सोच रहा है कि हम करना कैसे है वही एक साल पहले की जनसंक्या हमें नहीं पता है जब हमें नहीं पता होती है तो हम लोग क्या मनते है माना जनसंक्या कितनी है X थी एक साल पहले तो हर साल कितनी बढ़ती है 8% तो इसका मतलब जो जनसंक्या बढ़ी वो कितनी बढ़ी जितनी जन संक्या थी उसका 8% यही तो बड़ी जब संक्या मैंने माना कि मेरे पास कोई 10 रुपे है वो अगली साल को उसके रुपे 2 रुपे बढ़ा जाएंगे तो कितना हो जाएगा 10 में मैं 2 और जोड़ दूँगा यही तो होगा बिल्कुल सेम यहीं पर करना है वही एक साल पहले कितनी जन संक्या थी X अब कितनी बढ़ा गई X मैंने की X गुणा 800 तो किस में जुड़ेगी वही X में जुड़ जाएगी और मिलके कितने बैठेगी वो 14,42,507 यहां से आपको थोड़ा सा कुछ समझ में आ रहा है आएगा देखिए अभी समझाएंगे इसका हमारे करना क्या है करना क्या है आपको यह मैं बता दूँ अब आपको इन दोनों से X को आप इसके तरीके कही होते हैं करने के लिए थोड़ा अभी मैं इसका shortcut तरीका आपको मैं बताऊंगा तो आपको ओर अच्छे सा आजाएगा ठीके ना आप अभी इसको देख लिए देज़े ला तो X गुणा 8 बटे 100 और प्लस 1 बराबर हमारे पास ही हो गया 100 मन्द की 560 ठीके अब आप यहाँ से क्या है X की value निकालेंगे तो X की value निकालने के लिए यहाँ से सबसे पहले आपको इसको solve करना पड़ेगा यह जो आपका यह वाली value है यह वाली value है हमारी कितने हाजएगी देखिए X गुणा यह हमारे पास हाजएगी 100 और 100 प्लस आठ और बरावर जो हमारे पास मतलव की 14 मैं लगी 25 और 0 0 इतनी बास समझ भाई अब क्या करना है इसको आप solve कर दीजे और हमारे पास X की value हाजएगी X बरावर आप 100 को इदर multiply में ले जाएगी 14 25 और 42 और गुना 100 क्योंकि मैंने इससे पहले वीडियो में आपको बताया था कि नीचे वाली संक्या उपर चली जाती है और उपर से 108 क्या जाएगा नीचे आ जाएगा अब आप इसको solve करना है इसको आप जैसे ही इसको solve करेंगे तो देखे इसको काट लीजे इसको काटेंगे जब हमारा आएगा तो यह हमारा कितना जाएगा हमारा 54 आजाएगा और यह हमारा कितना जाएगा पचास आजाएगा फिर आप इसे और काट लीजे तो यहाँ पर हमारा कितना आगया पच्चीस आगया और नीचे कितना आगया 27 आ गया, अब आप क्या करिए कि इसकी जो है, हमारे पास 25 की और इसकी पूरे की मल्टिप्लाई करिए और 27 से भाग करिए तो जब आप इसको भाग करेंगे तो हमारे पास उत्तर आएगा लगवग लगवग 1,31,944 पॉइंट सम्थिंग, तो यह 944 मतलए यह पूरा है, लगवग लगवग, 1,32,000 वहां की क्या होगी जद संक्या बढ़ गई, ठीक है 1,32,000 के लगवग, अब देखें इसको मैं एक आसान तरीके मां आपको इसी को बता रहा हूँ सवाल को, एक फॉर्मुला ड्राइव गर के, ठीक है ना अब आप इसको देखे लीजी ज़िए रहा पर यह जो मैंने फॉर्मुला लिखा है यह फॉर्मुला आपका इस सवाल को काफियत तक आसान कर देता है आपको इतना जो मैंने बता है था उतना सब सोचने के जोरुत नहीं है केवल आपको क्या करना है या जनसंख्या बराबर सो बटे सो प्लस बढ़ोतरी मतलब जितनी हर साल बढ़ रही है बढ़ रही है तो प्लस है और घट रही है तो माइनस लग दंगे और गुणा जो पुरानी जनसंख्या है ठीक है यहाँ पर इसको यह दि आप रखते तो आपका होता कि 100 बटे 100 प्लस 8 और गुणा वो पुरानी वाली जनसंग किया ठीक है अब आप इसको solve करते solve करने के बाद जो आपका आता वो आपका 1,32,000 जो अभी आया वही आपका अंसर होता मुझे लगता है आपको बिल्कुल समझ में आगया होगा ठीक है आगया हो तो एक बार कमेंट करके बताय करो कि यहां भी आपका मुझे की पढ़ायवास समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है या और इंप्रूव करने की जोरूत है तो यह सब आप feedback मुझे दिया करो कि जिससे पूरे साल में मतले कि 219 दिन स्कूल जाती है और उसकी उपस्तिती का मतले कि 75% है तो बताये कुल कितने दिन स्कूल खुला इसको कुश्चन को करने के लिए कर चुके हैं इससे पहली वीडियो में लेकिन एक बार फिर से बता दे हमने माना कि वो स्कूल जो है वो X दिन तो सीवा कितने दिन प्रिजेंट रही उसका 55% बराबर कितना हुआ बैठा 219 दिन कॉस्चन के अकॉर्णिंग चलो कभी मात निखा होगे बिल्कूल निखा होगे चाहिए कहीं भी चले जाना किसी भी कमपडिशन में बैठ जाना यह यह आप कॉस्चन के अकॉर्णिंग च इसको कर लीजे एक्स बराबर 219 और गुणा 100 और बटे 55 ठीक है इसको आप सॉल्व किजिए 25 चो का 100 ठीक है ना और 25 ती 55 और 3 से साइद यह कट रहा है 3 सत्ते 203 तीया 9 ठीक है इसको इसमें गुणा कर लीजे 4 तीया 12 और 4 सत्ते 2829 ठीक है 2001 में इसका हमारा correct answer है अगला question देखते हैं देखे एक और सवाल है हमारा बिल्कुल ऐसा ही है जैसे हमने कल कर आये थे और उसी के संबंद में था है देखे हमसे कह रहा है कि आपके किसी property पर बनले की 3% commission 4740 के बरावर है तो property की कीमत हमें बतानी है तो property की कीमत आप आसानी स पता सकते हैं क्यों क्यों क्योंकि आपको तरीका वाता है वही तरीका है x मानो क्योंकि x का 3% जो है वो बरावर है किसके 4740 के बस कर दीजे x बरावर 4740 और गुणा 100 और बटे 3 अब आप इससे solve कर सकते हैं ठीक है ना देखे तीन से हमारा कितने बार कर देखे तीन पंजे 15, 53, 8, 24 और आप इसकी इसमें गुणा कर दीजे तो 15, 8, 0, 0, 0 ठीक है तो यह आपका अंसर आजाएगा बहुत आसान था आप इससे कर सकते हैं अब हो गया है कोई दिक्कत नहीं अगला सवाल देखिए देखिए अगला सवाल है काफी आसान सवाल होता है क्योंकि इस तरीके का आ जाता है कई और कई तरीके से आ जाता है क्योंकि सबसे आसान वाला यही होता है जो आपको मैं यहाँ पर दिका रहा हूँ क्योंकि वो हमसे कह रहा है कि यह गाव की जन संक्या 2000 है और उसका 30% पर ऐसी करके इसका 30% का 600 आ जाएगा और इसका आप 2000 का जब आप 40% निकालेंगे तो हमारा कितने आ जाएगा यह से कट जाएगा चार दूली आठ मतलब आठ सो तो इसमें 600 तो पुरुस है 600 इस्तरी है और 800 बच्चे है अगला कोश्चन देखिए देखिए यह भी आसान सवाल है क्योंकि इस तरीके के मैंने कल 4 पास सवाल कर रहे थे इससे पहली वीडियो में लेकिन फिर भी देख लिजे इसको क्योंकि हमसे कह रहा है कि आपकी कक्षा में कुल 30 बच्चे है और 80% इसमें से पास हुए है तो हमसे फेल पूछ रहा है तो देखिए जब 80% बच्चे पास हो गए तो इसका मतलब फेल कितने परसंट हुए है 20% क्योंकि total percent 100 होता है क्योंकि अब हमारे 80% क्योंकि पास हो गए है 20% फेल हुए है क्योंकि 30% है अब आप 30 का 20% निकाल दीजिए तीन दुनी 6 इसका मतलब जो 6 बच्चे है वो आपके फेल हो गए है तो देखें अगला question हमारा ready है हमसे कह रहे है कि चाचा जी अपनी आय का 30% खाने पर वे 50% अन्य खर्चों पर मतलब लगाते हैं तो इनकी यदी आय 800 रुपे प्रती महीने हैं तो वे कितने रुपे बचाते हैं तो question को सुनते हैं किस-किस के हो अपने चाचा जी का ख्याल मन में आया ये मुझे बताओ जरा उसके बाद हम question करेंगे तो देखें 50 और 30 80% तो उन्होंने खर्च कर दिया क्योंकि उन्होंने चाचा जी ने 30% तो खाने पर खर्च कर दिया और 50% उन्होंने अन्या खर्चों पर कर दिया 80% बचा कितना 20% क्योंकि 100% होता है भी बताया तो 20% तो इसका मतलब 800 का वो 20% खर्च कर रहे हैं चीक है ना तो आप इसको यहां से निकाल दीजे 80 दुनी 160 रुपे वो महिने के कुल 160 रुपे बचा रहे हैं ठीक है अगला कोश्चन देखिए तो आईए स्ट्रेंट्स एक और सवाल करते हैं गांधी आस्तरम पर 20% की छूट की घोसरा हुई है यदि आपने 225 रुपे का सामान खरीदा है तो आपको कितने रुपे देने पड़ेंगे तो आप एक काम करिए सबसे पहले यहां पर 225 का आप 20% निकाली हुई इसको आपने यहां से काट लिया सौरी एक कड़ा है ठीना 25 और यह कड़िया 25 और 25 मतलब 45 रुपे की छूट हो रही है तो आपको देने कितने है यह कोश्चन पूछा गया है तो माइनस कर लिजे 0 और यहां पर हमारा कितना है 180 रुपे उन्हें देने पड़ेंगे ठीक है तो देखिए हमारे पास एक और पिल्कुल सेम सवाल ऐसा ही है बरतनों की दुकान पर 15 परसेंट की छूट मिल रही है तो हमारे पास मिल गी हमें 1.500 रुपे के बरतन खरीदे हैं तो हमें क्या छूट मिलेगी तो अब मेरे ख्याल से आप पे आसानी से एक कॉस्चन हो जाएगा क्योंकि आपको क्या करना है 1.500 फिर क्या करना है गुणा 15 बटे 100 ठीक है तो आप इसको यहां से माइनस कर लीजे और 5 तीया 15 और 5 तुनी 10 ठीक है नब 15 तीया 45 मतलब इसको आप भाग करेंगे तो 22.5 रुपे की आपको छूट मिलेगी ठीक है प्रतिसात निकालने के लिए आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए जिसका परतिसात पूछता है जितने मैसे पूछता है और गुणा सो कर देते हैं तो इसका आप इसमें से काट लीजिए यह आपको हो गया 16,64 तो मतलब 16% वहाँ पर बच्चे हैं इसके बाद हमारा अगला question लास्ट question है और जिसको हमारे app के homework से app के free classes से और app के free test series से जुड़ना है तो वो description box में जाकर महाँ जुड़ सकता है ठीक है तो देखिए question box में से कह रहा है कि राकेस ने 50 में से 35 अंक अंग्रेजी में प्राप्त करें और गणित में उसने जो प्राप्त करें 46 अंक प्राप्त करें तो बताईए कि उसने किस विशे में कितने प्रतिसत अंक प्राप्त करें बहुत आसान है अभी प्रतिसत निकालना भी आपको इससे पहले सवाल में बताया है तो देखिए जितने हमें प्रतिसत निकालना है और जितने में से निकालना है गुणा सो ये तो हो गए आपके किसमें प्राप्त करें और अलग-अलग में इतने प्राप्त करें तो ठीक है और अग्ला स्टो हमारा टॉपिक है अब इसमें वह मारा चलेगा जो भी ठीक है ना उसमें अगली वीडियो देख सकते हैं बाकी थैंक्यू थैंक्यू वेरी मच्छ गुटबाई